आप लोग देखते होंगे कि हर साल आपके Nobel Prize दिए जाते हैं और अल्फ्रेड नोबेल का नाम आप लोग सुने होंगे, उन्हीं की याद में एक तरह से आपके ये दिए जाते हैं। अब आप लोगों के दिमाग में ये आता होगा कि अल्फ्रेड नोबेल कौन थे। तो अल्फ्रेड नोबेल की बात करें तो ये स्वीडिश एक व्यक्ति थे और रासायनिक भी थे, इंजीनियर भी थे, आविष्कारक भी थे, व्यवसायी और परोपकारी व्यक्ति थे। और जो नोबेल पुरस्कार है ना, इसका इन्हें दाता भी कहते हैं। इन्होंने डायनामाइट के आविष्कार भी किया था। और आपको मालूम होना चाहिए कि 21 अक्टूबर 1833 में स्टॉकहोम स्वीडन में इनका जन्म हुआ था और 10 दिसंबर 1896 में इटली में इनकी डेथ हो गई थी। और उसके बाद आप देखते हैं कि 1901 से आपके नोबेल पुरस्कार शुरू होते हैं, इकोनॉमी यानी कि अर्थव्यवस्था के क्षेत्र को छोड़कर बाकी सभी 1901 में शुरू हो गए थे, लेकिन अर्थशास्त्र का उन्नीस सौ उनहत्तर में पहली बार दिया गया था। देखिए, भौतिकी हो, रसायन विज्ञान हो, शरीर विज्ञान या चिकित्सा विज्ञान, साहित्य, अर्थ साहित्य, शांति के क्षेत्र में जो योगदान रहता है लोगों का, उसी के लिए ये पुरस्कार दिए जाते हैं। शांति का पुरस्कार आपको नॉर्वे में देखने को मिलेगा, मिलता है। और बाकी स्वीडन का अगर आप देखें, स्वीडन में बाकी सभी पुरस्कार वितरित किए जाते हैं, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अभी हाल ही में तीन वैज्ञानिकों को, तीन रासायनिकों को क्या दिया गया है? केमिस्ट्री यानी कि रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। इसमें आप देखेंगे कि आपके कैरोलिन आर वर्टोजी है, दूसरे हैं आप देखेंगे के बेरी शार्पलेस और तीसरे हैं मॉर्टन मेल, मेल्डल। यहाँ भी आप लोग क्लियर इनकी पिक्चर देख रहे होंगे, कैरोलिन आर वर्टोजी और के बेरी शार्पलेस और ये हैं तीसरे मॉर्टन मेल, मेल्डल। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो कैरोलिन आर वर्टोजी, के बेरी शार्पलेस और मॉर्टन मेल्डल को क्लिक केमिस्ट्री एवं बायो ऑर्थोगोनल केमिस्ट्री के विकास के लिए रसायन विज्ञान में 2022 का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। पहले तो इन तीनों व्यक्तियों को ही याद रखिएगा, इनसे क्वेश्चंस आपका पूछ लेगा।
क्या कहेगा कि किन किन को इस बार का रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार दिया गया है और किस लिए दिया गया है। शार्पलेस दूसरी बार, बार जीते हैं। इन्होंने क्लिक के केमिस्ट्री शब्द पर बड़े पैमाने पर काम किया है। मेल्डल ये ने स्वतंत्र रूप से ट्रायोजोल नामक एक विशेष रसायन रासायनिक संरचना के बारे में खोज की है और जिसके कई महत्वपूर्ण अनुप्रयोग हैं, उपयोग हैं। यानी कि वर्टोजी ने क्लिक प्रतिक्रियाओं को विकसित करने का काम किया है जो जीवित जीवों के अंतर काम कर सकते थे और इसे बायो ऑर्थोनोगल प्रतिक्रियाएं, एक शब्द जिसे उन्होंने गढ़ा था, कहा जाता है। और रसायन विज्ञान में 2021 का नोबेल पुरस्कार आप देखेंगे बेंजामिन लिस्ट और डेविड मैकमिलन को असममित ऑर्गो ऑर्गोनोकेटलिसिस के विकास के लिए दिया गया था। ये 2021 का है। कई बार आप देखते हैं कि पिछले साल का भी पूछ लेता है। के बेरी शार्पलेस ने developing developing the first chiral chiral catalysts के लिए विलियम एस नोल्स और नोयोरी रयोजी के साथ 2001 का नोबेल पुरस्कार भी साझा किया था। तो इनके बारे में भी याद रखिएगा, इन्हें दोबारा भी मिला है। क्लिक केमिस्ट्री में नोबेल विजेताओं का योगदान की अगर बात करें कि इनका योगदान क्या है, तो अवधारणा शार्पलेस द्वारा द्वारा गढ़ी गई। क्लिक केमिस्ट्री रसायन विज्ञान का एक न्यून न्यूनतम रूप है और जिसमें आणविक बिल्डिंग ब्लॉक जल्दी और कुशलता से एक साथ स्नैप कर सकते हैं। और यह रसायन विज्ञान का एक सरल एवं विश्वसनीय रूप है जहां प्रतिक्रियाएं जल्दी होती हैं तथा अवांछित उप उत्पादों से बचा जाता है। क्लिक केमिस्ट्री की अवधारणा सन 2000 के आसपास वेरी शार्पलेस द्वारा गढ़ी गई थी। उन्होंने पाया कि कार्बन परमाणु कार्बन पदार्थों के निर्माण खंडों को अणुओं के निर्माण की प्रक्रिया में एक दूसरे के साथ बंधन के लिए मजबूर करने के बजाय छोटे अणुओं को पूर्ण कार्बन ढांचे के साथ जोड़ना आसान है। और इसका केंद्रीय विचार उन अणुओं के बीच सरल प्रतिक्रियाओं का चयन करना जिनके पास एक साथ बंधन के लिए मजबूत आंतरिक ड्राइव है और जिसके परिणाम स्वरूप एक तेज और कम अपव्ययी प्रक्रिया होती है। अगर इसके महत्व की देखें तो रसायन शास्त्र अक्सर प्रकृति में पाए जाने वाले जटिल रासायनिक अणुओं को फिर से बनाने की कोशिश करते हैं और इसमें अन्य बातों के अलावा चिकित्सा के क्षेत्र में कोशिकाओं में रोग जनकों को कैसे लक्षित और अवरोधित किया जाए जैसे अनुप्रयोग शामिल होते हैं। हालांकि यह प्रक्रिया जटिल तथा समय लेने वाली हो, हो सकती है। और आप देखेंगे कि अणुओं के निर्माण के लिए उपयोगी क्लिक केमिस्ट्री के अंतर्गत प्राकृतिक अणुओं की सटीक प्रतियां तो नहीं बन सकती हैं, लेकिन उन अणुओं को बनाना संभव होगा जो समान कार्यों को करने में सक्षम हो।
अगर आप देखेंगे एजाइड एल्काइन साइक्लोएडिशन मेल्डल और शार्पलेस इससे जुड़े हुए हैं। सन 2000 के दशक में मेल्डल और शार्पलेस एक दूसरे से स्वतंत्र ने क्लिक केमिस्ट्री में प्रमुख कार्य किया और copper catalysed azide alkyne cycloaddition और मेल्डल ने पाया कि एल्काइन और एसाइल हेला हैलाइड के बीच होने वाली अभिक्रियाओं में कॉपर आयनों को जोड़ने से अप्रत्याशित रूप से एक ट्राइजोल एक स्थिर रोग के आकार की रासायनिक संरचना बनती है, जो फार्मास्टिक फार्मास्यूटिकल्स, डाई और किसी रसायनों में एक सामान्य विनिर्माण तत्व है। कॉपर आयनों को जोड़ने से अभिक्रिया को नियंत्रित करने के साथ एक अन्य तत्व बनाने में मदद मिलती और एल्काइन और एजाइड मिलकर एक ट्राइजोल बनाते हैं और एजाइड तक एन थ्री नाइट्राइड आयन कार्बनिक यौगिक है, जबकि एल्काइन एक हाइड्रोकार्बन कार्बन है जिसमें कम से कम एक कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड होता है और यह सरल और प्रभावी प्रभावी रासायनिक अभिक्रिया है। अब दवाओं के विकास डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड यानी कि डीएनए की मैपिंग और इस तरह के अन्य उद्देश्य हेतु इसी ऐसी सामग्री बनाने के लिए व्यापक रूप से उपयोग की जाती है। अगर आप देखें कि बायो ऑर्थो ऑर्थोनोगल ऑर्थोगोनल अभिक्रिया, ये अभिक्रियाएं जीवों के अंदर कोशिकाओं के सामान्य सामान्य रसायन विज्ञान को बाधित करने किए बिना काम करती हैं। नैनो टेक्नोलॉजी के संयोजन में इन इसके उपयोग से बायोमेडिसिन के विभिन्न क्षेत्रों में और विकास हो सकता है। जैसे आणविक आप देखेंगे, जैसे कि आणविक बायो इमेजिंग, लक्षित वितरण, स्वस्थाने दवा सक्रियण, कोशिका नैनो मटेरियल इंटरेक्शन का अध्ययन, बायोसेंसिंग आदि। बायो ऑर्थोनो ऑर्थोगोनल प्रतिक्रियाओं का उपयोग करके शोधकर्ताओं ने कैंसर फार्मास्यूटिकल्स के लक्ष्यीकरण में भी सुधार किया है। वाटोजी द्वारा कैंसर फाइटिंग क्लिक केमिस्ट्री का विकास अगर आप देखें तो इसमें बताया गया है कि स्पोर्टिंग ग्लाइकान ग्लाइकान पर शोध करते हुए कोशिकाओं की सतह पर पाए जाने वाला परिहारीकारी परिहारकारी प्रकार का कार्बोहाइड्रेट जो प्रतिरक्षा प्रणाली के लिए महत्वपूर्ण है और कैरोलिन और वर्टोजी फ्लोरोसेंट अणुओं को ग्लाइकान से जोड़ना चाहते थे ताकि उन्हें आसानी से देखा जा सके। और बर्टोजी उसी एजाइड एजाइड में बदल गया और जिसका इस्तेमाल शार्पलेस और मेल्डन ने किया। और एजाइड न केवल कोशिका के अन्य भागों के साथ अंतःक्रिया करने से बचता है, बल्कि जीवित प्राणियों में भी इसका परिचय सुरक्षित है। और आप देखेंगे 2004 में उन्होंने वैकल्पिक क्लिक केमिस्ट्री प्रतिक्रिया विकसित की, जो विषाक्त तांबे के बिना काम करती थी और जिससे यह जीवित कोशिकाओं के लिए सुरक्षित हो जाती हो जाता है। और बटोजी कार का उपयोग ट्यूमर कोशिकाओं की सतह पर ग्लाइकान की पहचान करने और उनके सुरक्षात्मक तंत्र को अवरुद्ध अवरुद्ध करने के लिए किया जा रहा है, जो प्रतिरक्षा कोशिकाओं को अक्षम कर सकते हैं। और यह विधि वर्तमान में उन्नत कैंसर कैंसर वाले लोगों के लिए निदानिक परीक्षणों में है। और शोधकर्ताओं ने क्लिक करने योग्य एंटीबॉडी को विकसित करना भी शुरू कर दिया है, जो ट्यूमर को ट्रैक करने और कैंसर कोशिकाओं में विकिरण को सटीक रूप से वितरित करने में मदद कर सकते हैं। और आपने देखा होगा कि पहले कैंसर किसी को हो जाता था तो ऐसा मान लिया जाता कि था कि उसकी ज़िंदगी ख़त्म है, इलाज ही नहीं है कोई। लेकिन आज आप देखिए हर चीज़ का इलाज है, नई नई खोजें हो रही हैं कि सही तरह से आप देखिए उनका इलाज किस तरह से किया जाए। तो चलिए नोबेल पुरस्कार के बारे में जानते रहा करिए, किस खोज के लिए इन्हें दिया गया है। और जब भी कोई पुरस्कार दिया जाता है ना तो उनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, चाहे आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हो या वन डे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। तो उस पुरस्कार के बारे में एक सामान्य जानकारी रखा करिए अपने पास, और किन लोगों को दिया गया है, किसके लिए दिया गया है, ठीक है, ये सामान्य एक जानकारी होती है, इसे रखा करिएगा।